आदरणिये प्रधानमंत्री जी, स्रधे दरेद्र मोदी जी का स्वागत करता हूँ, उनका अभिनंदन करता हूँ और आप सब लोग कोरोना के इस दौर के बावजूद इतनी बड़ी संख्या में इस चुनावी सभा में सामिल हुए हैं इसके लिए मैं आज सब लोगों को खृदेश से धन्यवाद देता हूँ और आपका हार्दी का विनंदन करता हूँ इस कारिक्र में उपस्थित बिहार प्रदेश भारतिय जनता पार्ठी के अध्यक्ष स्री संजे जैस्वाल जी मानिय केंद्रिय मंत्री स्री आरके सिंग जी सासा राम के मानिय सांसच छेदी पासवान जी विकास सील इनसान पार्ठी के अध्यक्ष स्री मुकेश सहनी जी भाजपा की महिला मोर्चा प्रभारी स्री मती निवेदिता सिंग जी और इस कारिक्रम से जुड़े विधान सभाद छेत्रों के सभी एंडिये प्रत्यासी गन यहां एंडिये के चारों घटक दलों के सभी पदाधिकारी गनेम कारिकरता गन प्रिंट एवं एलेक्ट्रोनिक वीडिया के पत्रकार बंधूँओं छायकार मित्रों और इस चुनावी सभाद में उपस्तित बहनों एवं भाईयों यह जो कुरोना वाइरस का दौर चला पूरे दुनिया में लेकिन उसको नियंत्रित करने के लिए स्रधे मोदी जी के नित्रित में इस देश में काफी पहल हुई और हम लोगों ने बिहार में इनके द्वारा जारी गाइडलाइन के मुताविक सब काम करने की कोशिस की है अब यहाँ जाच का भी दर्ब बिहार में हम लोगों ने काफी अच्छा करने में सफलता प्राप्त की है और इसके अलावे अब जो रिकवरी रेट है बिहार में वो लगभक 94 प्रत्सत है इलाज की भी सारी व्यवस्ता है और जो कुरोना के दौरान केंद्र से सहीयोग मिला वो आप सब लोगों को मालूम है जो हमारे लोग दूसरे राज्यों में फसे हुए थे उनके लिए विसेश ट्रेनों का परिशालन किया और वो भारी संख्या में यहां पर पधारे केंद्र सरकार ने रासन कार्ट धारियों को P.A.P.D.S के अत्रिक सहायता दी आप समझ लिजिए कि अप्रेल से सुरू होकर के नवंबर महीने तक के लिए प्रती व्यक्ति 5 किलो गेहु या चावल और एक परिवार में एक किलो दाल या चना का वितरन किया जा रहा प्रधान मंत्री उज्वला योजना के अंतरगत हर गरीब परिवार को मुफ्ट में लपी जी का कनेक्शन मिला हुआ है और कोरोना के दौरान 85 लाख परिवारों को मुफ्ट एलपी जी गैस सिलिंडर उपलफ्ट कराया गया प्रधान मंत्री जंधन योजना के अंतरगत महिला लाभारतियों को 500 रुपय प्रती माह की दर से 3 माह की रास्ति प्रधान की गई और इसके बाद जो हमारे लोग बाहर से हां आए उनको मजबूरी में बाहर न जाना पड़े इसके लिए आदर निये प्रधान मंत्री जी ने गरीब कल्यान योजना का सुभारंब बिहार से ही करवा दिया अब उससे लोगों को काफी सहुलियत होगी और मजबूरी में लोगों को जाना नहीं पड़ेगा और इसके अलावे कुरोना के जाच और इलाज के लिए भी काफी सहायता अवस्चक सामगरी की दी गई और इसके अलावे पांच-पांस सो बेट के कुरोना अस्पताल का विंदिर्मान किंद्र सरकार के द्वारा किया गया है पट्टना जिले के बगल में बेटा में पट्टना के बगल में और मुझफ़त पुर के पताही में यह सब काम चल रहा है और इसके बाद राज्य सरकार ने भी अपनी तरफ से लोगों को सहायता दी जो हमारे लोग बाहर फसे हुए थे उनको हम लोगों ने 21 लाख लोगों को रासनकार धारियों को उन परिवारों को एक हजार रुपय के दर से सहायता दी गई और बिहार सरकार ने लगभग अब तक इस दोर में दस हजार करोर रुपय से भी अधिक खर्च किया है हालां कि कोरोना का मृत्यूदर पूरे देश में जो विस्व का मृत्यूदर है उससे काफी कम है और हम लोगों का रास्त्री उसत से भी कम है और हर जो इस प्रकार के लोगों की मृत्यूदर होती है उनके परिवारों को मुख मंत्री राहत कोश से 4 लाख रुपए कि सहायता देते हैं और केंद्र सरकार ने अन्य सभी योजनाओं के लिए काफी प्रसंसनिय योजनाओं की सुरुवात कराई आप सोच लिजे किसान सम्मान निधी योजना हर किसान को एक साल में छह जार रुपे देने की जो योजना इन्होंने चलाई चुनाओं के पहले एलान किया और अब किस तरह से मिल रहा है तीन खंड में लोगों को चार-चार महीने में ये सब पैसा मिलता है बिहार के 75 लाग किसानों को इसका लाब मिल रहा और बिहार की प्रगति के लिए अनेक काम समय कम है आदर निये प्रधान मंत्री जी को हम सब सुनना चाहते हैं आप सब लोग इसके लिए उपस्थित हुए हैं लेकिन हम बताना चाहते हैं कि विकास के लिए अनेक योजनाएं चलाई जा रही है केंद्र के द्वारा और बिहार में सडकों के और पूलों के निर्मान के लिए भी 50,000 करोड रुपे से जादा की योजना की सुकृति दे कर उस पर काम चल रहा तो इस प्रकार से हर तरह से और आपको मालूम है पहले यहां 15 साल लोग राज करते रहे हैं पहले और क्या था यहां कोई संस्थान की स्थापना होती थी मेडिकल कॉलेज का क्या यह केंदर सरकार का सहीयोग मिल रहा है और आठ नए मेडिकल कॉलेज और बनाये जा रहा है तो एक एक काम कई चीजों में जो सहीयोग मिल रहा है हवाई अड़ों के निर्मान में मिल रहा है तो केंदर सरकार के द्वारा बिहार की प्रगती के लिए बिहार के लोगों के ल इसके लिए समस्त बिहारवास्चियों की तरफ से उने हिरदय से धन्यवाद देता हूँ और आप लोगोंने काम करने मौका दिया हमें गोंको एंडिये फिरना काम करने काम जिन त्र उन्स साल काम करने का मौका मिला अपरात कितना था सामुहिक नरसंगार अपहरन की घटनाएं कितने डॉक्टर को यहां से भागना पड़ा कितने ब्यापारियों को भागना पड़ा और हम लोगों ने अपरात पर नियंत्रन किया और केंद्र सरकार के द्वारा हर वर्स प्रकासित हो में अभी सबसे हाल में जो अपरात का अंकड़ा प्रबासित हुआ है केंदर सरकार के द्वारा सभी राज्यों का उसमें आप जान लीजिए बिहार की इतनी आबादी और अब बिहार अपरात के मामले में 23 नंबर पर है तो हम लोगों ने इतना अपरात के नियंतरन के लिए जो काम किया है यह आप सब को मालूम है और विकास का दर आप समझ लीजिए पहले जो विकास कुल सकल घरेलू उत्पाद उनका था जब उन लोगों का कारेकाल समाप्त हुआ उस समय 76,466 करोड और अब यानि स्थिर मुल्य पर 4,14,977 करोड रुपया हो गया है और विकास दर भी बिहार का 12.08 प्रतिशत प्रतिव्यक्ति आएक में भी ब्रति 10.52 प्रतिशत तो यह सब काम बिहार के लिए किया गया और बजट का क्या कार है जब उननों को काम करने का मौका म पिला तो उनका बजट जो अंतिम वर्स का बजट उनका था और उन बजट 24,000 करोड रुपया से भी कम और जब हम लोहों को काम करने का मौका आप लोगों ने दिया है तो अब बजट का कार बढ़ते-बढ़ते दो लाक ग्यारा हजार करोड रुपय से भी आगे गया है तो हम लोगों ने भी सेवा किया है और अब तो हर घर बिजली पहुँचा दिया हर घर नल का जल पहुँचाने का काम चल रहा है 83 प्रत्सत के करीब पहुँच गया हर प्रकार से हम लोग पूरे देश में सौचाले का निर्मान बिहार में भी लब तक वो काम पूरा हो गया तो यह सब काम किया जा रहा है और इतना ही हम आपको कहेंगे कि अब पहले क्या हाल था बिजली का जब उन्लों को काम करने का मौका मिला तो पूरे बिहार में बिजली की खपत 700 MW थी और अब 6000 MW भी जादा बिजली की खपत है तो हर प्रकार से जो विकास का काम है वो सब हम लोग करेंगे और एक ही बात कहेंगे अब इसके आगे मौका दीजियेगा तो हर घर में बिजली पहुँचा दिया है लेकिन इसके बाद हर गाओं में हम लोग सोलर स्ट्रीट लाइट लगाएंगे कि रात में अपना बिजली घर का बंद करिये पूरे गाओं में रौस नी रहेगी अगर आगे मौका दीजिएगा अनेक काम हम लोग इन सब चीज़ों के लिए करेंगे और एक बात आपको अस्वस्त कर देना चाहते हैं कि अगर हम लोगों को आगे काम करने का मौका दिया तो हर खेट तक सिचाई पहुचा देंगे हम लोग एक एक काम हम लोग यह सब काम आप सब लोगों को करेंगे और जो नई तकनीक है इन सब और आप समझ लिजिए सरदे मोदी जी के नेत्रित में केंदर सरकार ने जो काम किया है अब जो नई टेकनलोजी है उसका लाव लोगों को मिले गाउं गाउं तक पहुचाने का काम यह कर रहे हैं हम तो यही कहेंगे कि अगली बार मौका मिलेगा तो इस नई टेकनलोजी के बारे में भी हम सब लोगों को हमारे जितने लोग हैं उसका प्रसिक्शन कराएंगे तो आगे मौका दीजिएगा हम लोग काम करेंगे अब तक हम लोगों ने सेबा की है और हम लोगों के लिए पूरा बिहार एक परिवार है समाज के हर तप्य के उत्थान के लिए काम किया गया हर इलाके के विकास के लिए काम किया गया अगर आप आगे मौका दीजिएगा तो केंद्र सरकार के सहीयोग से और राज सरकार की पहल से पूरा बिहार बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा हम नई उचाईयों को प्राप्त करेंगे और एक विकास सील बिहार के रूप में यह परिनत होगा यही कहते हुए मैं पुनह स्रदेप धान मंत्री जी का आदर्णिय नरेंद्र मोदी जी का अभिननन करता हूं और आप सब लोग इस कारिक्रम में सामिल हुए आप सब को धन्यवाद देता हूं और एक ही अपील करता हूं कि हमारे एंडिये के तमाम प्रत्यासियों को भारी मतों से विजाई बनाईएगा इनी सब्दों के साथ आप सब को धर्दे से धन्यवाद आपको प्रणाम मैं अपनी बात समाप करता हूं